हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए और काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में। और गाइस आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं ओप्पो के न्यूली लॉन्च वायरलेस ईयरबड्स जिसका नाम है oppo enco W31। और गाइस ये रहा उसका रिटेल पैकेजिंग। गाइस ये आपको मिल जाता है three thousand nine hundred ninety nine rupees की प्राइस में। सो गाइस इसकी जो प्राइसिंग है काफ़ी कॉम्पिटिटिव लॉन्च की है, मतलब रियलमी बड्स एयर और गाइस जो मी के वायरलेस ईयरफोन टू जो लॉन्च हुए है सिमिलर प्राइसिंग में लॉन्च किया है। सो गाइस ये एक कॉम्पिटिटिव ब्लूटूथ ईयरबड्स है। तो पहले हम करते हैं इसकी unboxing और unboxing करने के बाद हम देखेंगे क्या ये वर्थ है उस प्राइस रेंज में और क्या-क्या फीचर्स आपको इसके अंदर देखने मिलते हैं। सो गाइस यहाँ पे आपको ओप्पो की ब्रांडिंग देखने मिलती है, oppo enco W31 यहाँ पे लिखा है और वो एक्चुअल ईयरबड्स आपको देखने मिलते हैं। बॉक्स के पीछे की तरफ यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कुछ फीचर। सो यहाँ पे आपको देखने मिलता है binaural simulation, Bluetooth transmission, bass mode आपको देखने मिलता है, dual microphone with noise cancellation, wearing detection, I P fifty four rated water and dust resistance आपको देखने मिलता है। और गाइज यहाँ पे बॉक्स के ऊपर और कई सारे उसके फीचर्स दिए डिटेल में कि कितने एम एम का ड्राइवर है। सो आप देख सकते हो यहाँ पे सेवन एम एम का डायनामिक ड्राइवर आपको देखने मिलता है। सो गाइज जो बाकी के हेडफोन्स लॉन्च हुए हैं उसमें आपको एक ज़्यादा एम एम का ड्राइवर देखने मिलता है, मतलब थर्टीन एम एम तक के ड्राइवर्स है। यहाँ पे आपको सिर्फ सेवन एम एम का डायनामिक ड्राइवर देखने मिलता है। सो गाइस डायनामिक ड्राइवर यानी कि दो उसमें बैरल्स होते हैं, सो साउंड थोड़ा बहुत वहाँ पे अच्छा आता है। और गाइज बाकी की सारी इन्फॉर्मेशन है, तो सबसे पहले अनबॉक्स करते हैं इसे। और गाइज अनबॉक्स करने से पहले यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ month and year of import April twenty twenty, made in China. Okay, नीचे कमेंट मत करना बाद में कि मेड इन चाइना अनबॉक्स किया, मेड इन चाइना ही प्रोडक्ट है और इंडिया में ऑफिशियली लॉन्च किया है इन लोगों ने। तो इंडिया के जितने भी सारे ऑफिशियल्स हैं उन्होंने इनको परमिशन दिया है लॉन्च करने का। सो, इसमें मेरी कोई गलती नहीं कि मैं चाइनीज़ प्रोडक्ट अनबॉक्स कर रहा हूँ। सो गाइज़ यहाँ पे अंदर की तरफ आपको देखने मिलते हैं ओप्पो के ट्रूली वायरलेस ईयरबड्स। और गाइज़ इसका जो बॉक्स पैकेजिंग यहाँ पे दिया है काफ़ी बढ़िया है। और गाइज़ ये भी काफ़ी कॉम्पैक्ट है, सर्कुलर फॉर्मेट में कुछ अलग डिज़ाइन यहाँ पे उन्होंने लाया है। और गाइज़ यहाँ पे पहले ओपन करते हैं। ओके सो गाइज़ जैसे हम इसे ओपन करते हैं काफ़ी बढ़िया इसके डिज़ाइन है। तो फिलहाल इसे मैं रखता हूँ साइड में। और गाइज़ और देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें आपको देखने मिलती है। सो गाइज़ यहाँ पे आपको देखने मिलता है U S B type C cable. उसके साथ ही गाइज़ आपको कुछ देखने मिलते हैं उसके ईयर टिप्स और यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं उसके कुछ user manuals. That's it guys, यही सारे कंटेंट्स आपको बॉक्स के अंदर देखने मिलते हैं। सो गाइज ये है ओप्पो के वो ट्रूली वायरलेस हेडफोन्स और आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया मैट फिनिश यहाँ पे आपको देखने मिलता है। और जैसे ही मैं इसे ओपन करता हूँ अंदर की तरफ पहले ये रैप नीचे का रिमूव करते हैं।
और गाइज़ जैसे हम इसे रिमूव करते हैं अंदर की तरफ आपको देखने मिलते हैं दोनों भी ईयरबड्स, तो इसे हम रिमूव करते हैं यहाँ पे। सो गाइज़ यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं दोनों भी ईयरबड्स, काफ़ी स्लीक डिज़ाइन है गाइज़। और यहाँ पे इसके जो मैग्नेटिक चार्जिंग पॉइंट्स है उसका भी जो लोकेशन है वो नीचे नहीं दिया है, यहाँ पे साइड में ही आपको देखने मिलता है। और यहाँ पे आपको एक ब्लैक कलर का पॉइंट देखने मिलता है जो बेसिकली एक ऑप्टिकल सेंसर है ईयर डिटेक्शन के लिए। और गाइज वैक्यूम टाइप हेडफोन्स आपको देखने मिलते हैं, हालांकि जो रियलमी है या फिर शाओमी है उन्होंने वैक्यूम टाइप हेडफोन्स यहाँ पे नहीं निकाले, तो शायद इसका जो साउंड क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया होगा। और गाइज पीछे की तरफ यहाँ पे आपको ग्लॉसी ब्लैक और सिल्वर कलर का एक लुक मिलता है, काफ़ी बढ़िया दिखता है। और गाइज इसमें आपको देखने मिलता है दो माइक्रोफोन, तो आप देख सकते हो यहाँ पे भी एक माइक्रोफोन है और यहाँ पे नीचे की तरफ भी उन्होंने एक माइक्रोफोन दिया है जिसमें आपको देखने मिलता है नॉइज़ कैंसिलेशन का ऑप्शन। सो गाइज दिखने में इनिशियल इंप्रेशंस काफ़ी बढ़िया दिखते हैं, इसकी केस काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे आपको एक बटन भी देखने मिलता है जिसकी हेल्प से आप इसे पेयर कर सकते हो। और गाइज यहाँ पे पीछे की तरफ आपको देखने मिलता है यूएसबी टाइप सी जिसकी हेल्प से आप इसे चार्ज कर सकते हो। सो गाइज अभी हम पेयर करेंगे इन ईयरबड्स को हमारे फ़ोन के साथ। तो कुछ इस तरीके से बस आपको इस केस को ओपन करना है, फिर आपको जाना है ब्लूटूथ में और यहाँ पे जो ब्लूटूथ सेटिंग्स में आपको बस सर्च करना है यहाँ पे। तो रिफ़्रेश करता हूँ मैं और यहाँ पे जो बटन है उसे आपको प्रेस करके रखना है बेसिकली, तो ये पेयरिंग मोड में चला जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे oppo enco W31 आ चुका है और जैसे मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे एक पेयरिंग रिक्वेस्ट आएगी और बस आपको पेयर के ऊपर क्लिक करना है, दैट्स इट. और यहाँ पे ये कनेक्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आता है, currently device supports A C C code, however A C double A C may fail to play sound due to compatibility issue, device your device switch to S B C codec automatically, you can change it in settings. So basically एक एडवांस साउंड मोड है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे सेटिंग्स में जाके। तो आप देख सकते हो ए डबल ए सी मतलब provide high quality audio experience, जिसका ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है इस फ़ोन में जो है पोको का फ़ोन। सो आप यहाँ पे इसे एनेबल कर सकते हो जिसकी हेल्प से काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आएगी। और उसके अलावा आपको कई सारे पॉपअप मेन्यूज़ भी आते हैं जैसे आप इसे पॉप करते हो, बट गाइज वो सिर्फ ओप्पो के फ़ोन्स में है और आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो कुछ इस तरीके का पॉपअप मेन्यू आपको देखने मिलेगा। सो खैर कोई बात नहीं, हमारे पास ओप्पो का कोई फ़ोन नहीं है। और अभी हम सुनेंगे इसकी साउंड क्वालिटी। तो बेसिकली यहाँ पे जो ईयरबड्स हैं हम इसे रिमूव करते हैं, ओके। और गाइज यहाँ पे हम इसे वेयर करके देखते हैं और जैसे मैं वेयर करता हूँ यहाँ पे एक साउंड पॉप होता है। सो बेसिकली जो ऑप्टिकल सेंसर है वो यहाँ पे डिटेक्ट कर लेता है कि आपने इसे वेयर किया है और गाइज काफ़ी कंफर्टेबली ये बैठ जाता है। और गाइज ये वैक्यूम टाइप ईयरबड्स आपको देखने मिलते हैं, सो काफ़ी कंफर्टेबली ये बैठ जाते हैं। और गाइज अभी जो बैकग्राउंड का कुछ भी नॉइज़ है मुझे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है, हालांकि अभी कोई भी म्यूज़िक प्ले नहीं है। और गाइज अभी हम सुनेंगे इसकी साउंड क्वालिटी। तो यहाँ पे मैं कुछ सॉन्ग्स इसमें सुनता हूँ।
और गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने एक ईयरबड को रिमूव किया, यहाँ पे जो सॉन्ग है वो पॉज हो चुका है और जैसे ही मैं वापस यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ जो सॉन्ग है वो प्ले होना स्टार्ट हो जाता है। और गाइज़ जैसे ही मैं दोनों भी रिमूव करता हूँ यहाँ पे सॉन्ग जो है पॉज हो जाता है, बट वापस मैं यहाँ पे दोनों भी इंसर्ट कर रहा हूँ तो सॉन्ग जो है प्ले नहीं होता है। और ऐसा कोई भी बटन यहाँ पे ओपन नहीं दिया है कि मैं सॉन्ग को रिज्यूम कर सकूँ। आप सॉन्ग चेंज कर सकते हो, आप देख सकते हो यहाँ पे जो सॉन्ग है वो चेंज हो चुका है, बट गाइज़ ऐसा कोई भी बटन नहीं दिया है जिसकी हेल्प से आप वापस उस सॉन्ग को प्ले कर सकते हो। सो गाइज़ ये मुझे एक प्रॉब्लम लगा इसमें। और गाइज़ उसके अलावा अगर आप लेफ्ट ईयरबड के ऊपर डबल टैप करोगे तो बेस मोड में और नॉर्मल मोड में आप इसे चेंज कर सकते हो। सो गाइज़ इसका जो बेस मोड है उसमें अभी मैंने सॉन्ग सुने गाइज़ काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका जो बेस है वो आ रहा था। और गाइज़ एक स्माइल आ जाती है आपके फेस पे जब आप इसका साउंड सुनते हो, इतना बढ़िया क्वालिटी का साउंड एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको देखने मिलता है। तो गाइज़ यहाँ पे जो डबल टैप पे बैलेंस मोड और बेस मोड में जो ये स्विच करता है वो बेसिकली मैं यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पा रहा, क्योंकि जैसे आप ईयर से रिमूव करते हो और डबल टैप करते हो यहाँ पे कोई भी मोड स्विच नहीं होता है, जो बहुत ही बढ़िया बात लगी। मतलब जैसे आप इसे वेयर करते हो तब भी ही आप इसे स्विच कर सकते हो। तो सॉरी गाइज मैं साउंड नहीं सुना सकता। प्लस गाइज यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट का भी सपोर्ट यहाँ पे देखने मिलता है। सो बस आपको तीन चार बार इसे टैप करना है, तीन बार I guess right side को, और आप देख सकते हो यहाँ पे जो गूगल असिस्टेंट है वो आ चुका है। और जो भी मैं बात कर रहा हूँ गूगल असिस्टेंट यहाँ पे कैप्चर कर रहे हैं। बहुत ही बढ़िया बात है गाइज। और गाइज बात करेंगे हम इसके गेमिंग एक्सपीरियंस की, तो यहाँ पे आपको लो लेटेंसी मोड देखने मिलता है, मतलब कोई भी लैग या फिर कोई भी डिले यहाँ पे आपको देखने नहीं मिलता है। हालांकि मैंने इसके ऊपर सिर्फ पाँच से दस मिनट पबजी खेला है और गाइज उसमें मेरे को कोई भी लैग या फिर कोई भी डिले यहाँ पे महसूस नहीं हुआ। So guys overall sound experience काफ़ी बढ़िया है, फिटिंग काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको नेक्स्ट ट्रैक प्रीवियस ट्रैक का ऑप्शन देखने मिलता है। एक ईयरबड निकालते हो तो सॉन्ग प्ले पॉज हो जाता है, दोनों निकालते हो तो सॉन्ग पॉज होता है, बट वापस पहनने पर प्ले नहीं होता और ऐसा कोई भी बटन नहीं प्ले करने के लिए। और गाइज़ यही इसका प्रॉब्लम लगा। अभी हम करेंगे इसकी एक call test. So basically call place करूंगा और देखूंगा कि इसमें जो नॉइस कैंसिलेशन माइक्स यहाँ पे प्रोवाइड किए, टोटल दोनों भी ईयरबड्स में चार माइक प्रोवाइड किए। सो हम देखेंगे कैसी है इसकी साउंड क्वालिटी बेसिकली ट्रांसमिशन। और गाइज़ ये जो है ये क्लोज रूम है, तो यहाँ पे बट ऑब्वियस अच्छी ही साउंड जानी चाहिए, बट गाइज़ फिर भी हम इसे टेस्ट करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हम कॉल प्लेस करते हैं। हेलो सर जी, आवाज़ कैसी आ रही है? पता चल रहा है मतलब फ़ोन पे बात कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, किस पे बात कर रहा हूँ, ऐसे कुछ बिल्कुल भी नहीं। ऐसे लग रहा है नॉर्मल बात हो रही है ना, नॉर्मल बिल्कुल, मतलब कुछ भी साउंड वगैरह ऐसा कुछ डिस्टर्बेंस वगैरह कुछ भी नहीं। ये Oppo oppo enco W thirty one dual mics with active noise cancellation.
एक्टिव एक्टिव मतलब दिया नहीं है, एक्टिव मतलब नॉइज़ कैंसिलेशन दिया है, बट ठीक है मेरे हिसाब से एनवायरमेंटल नॉइज़ कैंसिलेशन है। चार हज़ार। सो गाइज़ जैसे मैंने यहाँ पे कॉल कॉन्वर्सेशन किया, काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका साउंड ट्रांसमिट हो रहा था। हालांकि जिससे मैंने कॉल किया वो भी एक यूट्यूबर है, तो उन्हें तो कोई भी यहाँ पे डिफरेंस नहीं पता चला कि मतलब मैं डिवाइस से बात कर रहा हूँ या हेडफोन से बात कर रहा हूँ। तो फिलहाल इसकी जो साउंड क्वालिटी है इंडोर्स में तो काफ़ी बढ़िया है, आउटडोर में मुझे इस एक बार इसे टेस्ट करना पड़ेगा। सो गाइज़ ओवरऑल अगर मैं एक बात करूँ इन हेडफोन्स की, सो गाइज़ काफ़ी बढ़िया है, आप देख सकते हो। जो इसका केस है काफ़ी प्यारा लगा, मैट फिनिश में सर्कुलर डिज़ाइन है, जो हालांकि आज तक किसी ने नहीं की है। सभी लोग आईफोन के पीछे पड़े, एप्पल के जो एयरपॉड्स है उनके जैसा ही डिज़ाइन सब लोग को चाहिए, बट गाइज ओप्पो ने यहाँ पे काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन दिया है। जो प्लेसमेंट्स है उनकी वो भी काफ़ी बढ़िया है, चार्जिंग पॉइंट्स, बटन और गाइज वैक्यूम टाइप ईयरबड्स यहाँ पे प्रोवाइड किए है। सो बेसिकली जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी सुपर्ब आती है। गाइज पर्सनली मैंने सुना है इसका साउंड काफ़ी अच्छा है। इतने कम एम एम के ड्राइवर्स में आपको डुअल डायनामिक का साउंड यहाँ पे एक्सपीरियंस देखने मिलता है। सो गाइज ओवरऑल मेरे हिसाब से इनिशियल फर्स्ट इंप्रेशंस बहुत ही बढ़िया ये हेडफोन्स है और टाइप सी यहाँ पे आपको देखने मिलता है। सो गाइज अगर हम बात करें इसके बैटरी लाइफ की, तो केस के साथ कंटिन्यूस 15 आवर्स का यहाँ पे आपको बैटरी लाइफ देखने मिलता है, जो बहुत ही बढ़िया बात है। और यूएसबी टाइप सी है, मतलब यहाँ पे आपको चार्जिंग का भी इशू नहीं है, फास्ट चार्ज होगा आपके ये हेडफोन्स। और गाइस केस की बैटरी मेरे हिसाब से अप्रॉक्सीमेटली 350-400 एम एच की ही है, उनके वेबसाइट पे मेंशन की है। सो गाइस ओवरऑल मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया ये ओप्पो के Enco W31 headphones है। और गाइस अगर किसी को इसे परचेस करना है तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप इन्हें परचेस कर सकते हो। और गाइस मुझे बस नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं क्या मुझे इसे कंपेयर करना चाहिए Xiaomi या फिर Realme के हेडफोन्स के साथ जो सिमिलर प्राइसिंग में आते हैं। सो गाइज़ बस नीचे कमेंट कीजिए। और गाइज़ बस यही था आज का unboxing वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही tech रिलेटेड unboxing के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज़ मेरा Facebook पेज और Instagram पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।